हिलो क्रेंग्स मैं अनामिका मेरी किचिन में आप से भी का स्वागत है हम आज घर के इंगिनियंशे गर्मा गर्म जलेवी बना के तयार करेंगे जो रज से भरी होगी बिल्कुल कडारी होगी हलवाई जैसा हम बना के आपको दिखाएंगे इस रेश्पी को आप भी जुरू किजिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए कमेंट करना मत भूलिए तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं जले भी बनाने के लिए हमने निया है 200 ग्राम मैदा मैदा को हम सबसे पहले एक बॉल में लेके चान लेंगे तो यहां पे आप सारे प्रिक स्थिहां से देखिए आपके भी धर में इक्तम फुली-फुली कडारी जलेवी बनके तयार होगी हमने मैदा को चान लिया आप हम इसमें डालेंगे शौग्राम दही तो यह घड की दही है थोड़ा खटी होनी चाहिए तो ही जलेवी अच्छे से तयार होत तो आप अपने मन पसंद फूट कलर डाल सकते हैं या तो और इंग डाली है या पीला डाली है ऐसे लिए आप जलेवी तयार कर सकते हैं तो यहां पर हमने दो बींस फूट कलर लिया है अब इन सारे इन ग्रिदियेंश को हम एक भीक्ती मदद से ऐसे खेंट लेंगे मैदे में बिल्कुल लंप्स नहीं रखना है इसके लिए हम थोड़ा थोड़ा पानी का हेल्प लेंगे और मैदे को अच्छे से फेंटेंगे तो हम चार चार चमस पानी डाल डाल के और भीक से मैदे को ऐसे भूमाते हुए फेंटेंगे के acá हमें बेटर जादा पत्ला भी नहीं करना है के अब खबडाय नहीं जादा गार्था होगा तो पानी डल सकता है और पत्ला हो गया तो इक कुल मैदे से हम उसको वालेंस कर सकते हैं पर बहांना थैं। अब हम बेटर को साथ से आठ मिनट तक ऐसे ही फ्येटेंगे धियान बहे डाइरेक्शन देखी होना चाहिए तभी हमारा बेटर फ्रॉपी होगा बेटर को हम आठ से दस मिनट तक कंट्निव एक ही डाइरेक्शन में चलाते हुए फ्येटेंगे अब जाके हमारे बेटर जो है वो फ्रॉपी तयार होगा ऐसे आप कंट्निव भूमाते रहें आप चाहें तो हाथ ही उच करें चामाच ही उच करें या भी इसको तो इससे करें पर कंट्निव इसे फेटना है हमने अपने मैदे को दस मीनर तक खेंट लिया है आप देख सकते हैं इसमें अच्छे से बावल्स आने लगे हैं अब हम क्या करेंगे इसे ठक के रेष्ट करने के लिए छोड़ देंगे तो हम इसे एक घंटे तक रेष्ट करने के लिए छोड के बिचनी को हम गयज पे मिल्ट करेंगे तो में में रखाटी है चन्मी रख दाते हैं चाशनी आप कभी भी चौड़े पिल्ली वाले बर्तन में बिनाएं क्योंकि जब जलेवी को तलेंगे तो गड़मा गड़म चाशनी में डालना होता है इसके लिए हम चौड़े मुख वाली बर्तन लेते हैं आप देख सकते हैं अपनी चिनी पिखलने लगी है अब हम इसमें दालेंगे निभ्बू का ठुक्ड़ा कि इस्से क्या होता है अपनी चाशनी यह सोभाई होती है आप हम चाशनी को चार से पांस स्थेंटे पकाएंगे चाचनी को चलाते हुए पकाएंगे अब देख सकते हैं अपनी चाचनी कैसे उबा ले रही है हमें चाचनी में कोई ताड़ वाली चाचनी नहीं बनानी है चीनी को अब दूद से भी शाफ कर सकते हैं आधा कब दूद रा लिए साड़े मेली किनारे हो जाता है फिर हम उसे जाले से या चमच से निकाल के बाहर कर देते हैं तो यहां पे अपना निम्भू का काम हो चुका है अब हम चमच की मदद से निम्भू को ऐसे देरा करते हुए निकाल लेंगे आपको चाशनी भी खा दे रहे हैं चमच को हमने बाहर कर लिया हलका सा अपना चमच ठंडा हो जाए फिर हम इसे ऐसे अंग्यों से चेक करेंगे आप देख सकते हैं मद के जैसे चिपची पाभा टाड़ ही है अपनी चाशनी में पर कोई ताड नहीं बन रही है अगर ताड बन जाएगी तो जिलेवी के अंदर अपनी चाशनी आपचम नहीं होगी फिर तो जिलेवी अस्यदार नहीं होगी तो बस हमें ऐसे ही चाशनी बनाना है अब यहां पर हम डालेंगे इसमें थोड़ा अशा फोड कलर कलर हम इसलिए डालते हैं कि जलेवी बिल्कुल हलवाय जैसे देखें कलर डालके हम एक मिनट तक और उबाल लेंगे चाशनी को अब देखें कितना आच्छा कलर आया है यह जब चाशनी जलेवी में जायेगा तो जलेवी की खुशूरती बढ़ जाएगी कलर डालने के बाद हमने चाशनी को उबाल लिया है आप देख सकते हैं कि बढ़िया आपनी जलेवी की चाशनी तयार होई है अब हम फ्लेम को आउफ कर लेंगे वेटर डेश्ट कर चुका है चलिए हम एक बड़ सेख कर लेते हैं तो आपको दिखा दे रही हूँ अपनी ब मेकर को एक जलेवी मेकर में भड़ेंगी तो यह मेकर जो है मार्केट में इसनी मिल जाता है आप चाहें तो प्लास्टिक का कॉर्णर काटके और उससे भी बना सकते हैं दूद की थैली हो साफ कर लीजिए उसके कौनी को एक छोटा साथ काटके फिर उसमें बेटर भड़के बनाएं लेकिन मेरे पास यह जालेवी मेकर अबलीबल है मैं इस दी बना रहे हूं तो इसका हम धकन खोल देंगे और इसमें से थोड़ा-थोड़ा बेटर लेंगी और आराम से इसमें हम भड़ेंगे जलेवी मेकर में बेटर अच्छे से भड़ लिया है यानि कि यहां तक हमने बेटर भड़ा है अब हम इसके धकन को कशके लगा लेंगी अब चलिए हम गैस की तरफ चलते हैं गैस पे हमने एक चौड़ी पेंदी की पैन रख लिया है जलेवी के लिए ऐसी ही पैन चाहिए यह मार्केट में मिलता है या आज कल नावने श्टिक भी आ रहा है तो मेरे पास यह वाला है ऐसी ही चौड़ी पेंदी वाली पैन होनी चाहिए पैन में हमने आधा घी और आधा तेल डाला है हमें ज्यादा भी नहीं डालना है और पर यह कम भी नहीं रखना है तो हमने तेल गरम कर लिया, अब हम बेटर में से एक ड्रॉप डाल के तेल चेक कर ले रहे हैं, अब ध्यान से देखिए, बेटर पड़ते ही अपनी जलेवी तैर के उपड़ आ जा रही है, इसे हम निकाल देते हैं, ऐसी चिम्टी चाहिए हमें जलेवी टर्ण करने के लिए, हम घड़ के लिए बनाते हैं, तो एक फोग से भी उलड़ सकते हैं, पर यही जलेवी के लिए परफेक्ट होता है चम्टी, चलिए अब हम जलेवी का सेब देना सुरू करते हैं, जलेवी बनाते समय हम ख्लेम को मेडियम कर लेंगे, और फिर उसमें जलेवी का सेब देंगे आप देख सकते हैं जैसे ही पैन में अपना बेतर पर रहा है आप आजरे ही अपना गया जाता है तो हम दूसरे जगह पे दूसरी जलेवी तयार कर ले रहे हैं अब हम एक साइड से इसे तेर मिनत तक अच्छे से पकने देगे तभी इसे छूना है नहीं तो जलेवी तूट सकती है एक साइड से अपनी जलेवी सीख चुकी है तो हम इस तिम्टी की मदब से ऐसे पकड़के और फीरेसी से टर्ण कर लेंगे आप देख सकते हैं कितना आसानी से ये सारे काम हो रहे हैं बोल से हैं जलेवी बनाना ठेड़ा मेरा काम होता है और मेरे ख्याल से थोड़ी थोड़ी सौधानी बढ़ते हैं जलेवी एकदम हलवाई जैसे बढके तयार होगी हम तो यहां कहेंगे कि हलवाई से भी अच्छी जलेवी तयार कर सकते हैं हम घड़ में आप देख सकते हैं अपनी जलेवी कडारी तयार हो गई है तो हम ऐसे चम्टी से एक के ऊपर एक सभी जलेवी को उखठा कर लेंगे और एक साथ में हम इसे पकड़के इसका एक्स्ट्रा तेल गिरा देंगे अब हम जलेवी को चाचली के तरफ ले चलते हैं तो यह अपनी चाचली तयार है इसमें हम जलेवी को डाल देंगे और एक दूसरी चम्मच की मदद से इसे ऐसे डूबा देंगे हमें इसे एक से तेर मीनट तक चाष्णी में डूबे रहने देना है जिससे अपनी जलेवी अच्छे से चाष्णी को अब्जॉब कर लेगी इतने टाइम में हम खडाही में दूसरा बैस डाल ले रहे हैं तो हम सेम प्रोसेस से अप एक बड़ और देख लीजिए ऐसे जलेवी का सेवी दे रहे हैं आप देखिए कितनी बढ़ी आपनी जलेवी तैर के उपड़ आ रही है जहां जगह खाली हैं हम दूसरी जलेवी फिराग से तयार कर ले रहे हैं इतनी बड़ी आपकी पैन होगी इतनी बड़ी बड़ी जलेवियां बनाईये बड़ा छोटा आपके ऊपर है एक साइड से अपनी जलेवी कडारी हो रही है तर तक हम चाशनी से जलेवी को बाहर कर ले रहे हैं तो फ्रेंड्स में आपको दिखा देना चाहूंगे आप देखिए जलेवी कितनी अच्छे से रस को अप्जॉब की है तो हम एक दुसरे श्पून से ऐसे टेरा करते हुए एक श्ट्रा चाशनी इरा देंगे और इसे एक प्रेट में निकाल देंगे अड़े वाह क्या सुंदर अपनी जलेवी तयार हुई है तो आप देख सकते हैं अपनी दुसरी बैस भी जलेवी की फ्राइ हो चुकी है तो इसे हम सेम प्रोसेस से एक के उपर एक इक इक अठा करेंगे और अब हम इसे एक श्ट्रा देल गी राते हुए चाशनी के तरफ ले चलेंगे प्राशनी में हम जलेवी छोड़ देंगे और एक चम्मच की मदद से इसे रच में डुबा देंगे यह जब तक अपनी रच अब जब करेगी हम दूसरा बैस भी तयार कर लेंगे यह जब जब देलेगे दूसरी जलेवी भी अपना अच्छे से रस्ट चूस चूस चूकी है अब हम इसे चम्मच से तेरहा करते हुए प्लेट में निकाल लेंगे यह जब जब देलेवी बना के प्यार करेंगे यह जब जब देलेगे रही हम जबिजयन वे जब जब देलेगे हमने सभी जलेवी बना के तयार कर लिया है चलिए इसकी प्लेटी कर लेते हैं तो फ्रेंड्स आपने देख लिया घरपी जलेवी बनाना कितना आसान है वह भी बिल्कुल कडारी रश्टे भड़ी हुई तो इस रेश्पी को आप ज़रो ट्राइक कीजिए और मेरी चैनल को लाइक कीजिए शब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए कॉमेट करना मत भूलिए धन्यवाद